नमस्कार दोस्तों सौकते आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग करेंगे साइंस के कुछ इंपोर्टेंट कोस्टन जो की यूपी पुलिस काउंस्टेवल के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है तो दोस्तों ये पार्ट टू होगा और पांच हजार प्रस्दों का ये स्ट है पूरा इसम्में हम लोग 5000 को देखेंगे जो की यूपी पुलिस काउंस्टेवल में आ सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं तो दोस्तों पहला हमारा कोश्चन है कि कार बैटरी में कौन सा अमल इस्तिमाल किया जाता है तो बहुत सल्फ्यूरिक एसिड मतलब H2SO4 अगला पेंड उड़ जाका कैसा सुरोता है तो नभी करणी उड़ जाका सुरोता है अगला बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है अगला प्राकतिक मों मों लाख किस रूब में प्राप्त किया जाते हैं तो कीडों के सराफ से प्राप्त किया जाते हैं नेक्स्ट कोश्चन है कि अस्वच्छ सारबजनिक मूत्रयालों के नजदी के खास तैना की गैस की बदवू आती है तो यह गैस कौन से होती त नेक्स्ट कोश्चन है कि दूद में एक विसर्फ प्रकार के चीनी होने के कारण मीटा सौद आता है, जबकि उस दूद से तैयर किये गए दही का सौद खटा होता है, इस परिवर्तन में किसका परिवर्तन नहीं होता है, तो लेक्टोच का लेक्टिक अमल में, अगला है केस क अगला सारवजनिक, सामाजिक डार्विन वासे क्या भीप्राय तो योग गेता कि उत्तर जी विका, ये इसका भीप्राय है, अगला बस में ड्राइबर के बस काउन सा दरपन लगा होता है, तो उत्तल दरपन लगा होता है, नेक्स्ट कोश्चन है कि बासी मक्षन की दुर् अगला सोडियम बाई कार्मोन नेट का साधारन नाम क्या है, धाबन सोडा, नेक्स्ट कोश्चन है कि बनस पते पिग्यान की इकाउन से सागा पाउदों के रूपा कर का अध्यान करती तो पारे इस्ते सी पिग्यान, अगला लोट्स, जाबा, ओरेकल, इत्यादी से ये सब किस चेतर की कतिवती से संबन देते तो कंप्यूटर साफ्ट वेर, अगला बहान के टायर के से लिए अच्छी तरह अच्छी प्रिकार से फुलाय जाते तो फिसलन से बचने एबम नेउंतम घर सान है तो, अगला कोशन है दोस्तों मेरा सूस की सेल का एनोड किस से बना होता क्योंकि ग्रिसम काल में बिस्तराण होने से दुरगटनाओं से रोंका जा सकता है नेक्स्ट कोशन है कि फ्यूच के तार की प्रकति कैसी होती तो उच्छ प्रतिरोध और निमने दरवणांक यदे अगला कोशन है यदि नोड जथा सलगन एंटी नोड के माद दूरी 30 अगला है कोशन की तरल पदार का गनात गरम करने पर क्या होता है कम हो जाता है अगला नाभी के रियक्टर में इधन का काम कौन करता है तो यूरेनियम नेक्ष गोशन है कि सिनमा की सिधान पर नेर्में तो दरश्टी के पष्च दिपती सिधान के आधार पर अगला ग्रीन हाउस गैस काउंस ही तो करवन डायकसाइड है अगला मानव रक्त प्लाजमा में प्राया पानी की प्रतिसत मातरा में कितनी बिननता होती है तो 80-82% अगला सोडियम पंप का कार एक कहां पर होता है तो तंत्री का आवेग में तो दोस्तों हमारा अगला कोशन मनता है कि सिंदरी जहरखंड में उत्पादित उर्वरक का क्या नाम है तो अमोनियम सलफेट अगला एक बिस में सेबो का सरवाधिक उत्पादन करने बाला देश कौन सा है तो संयोक राज अमेरिका अगला सागों में सबसे अधिक पाया जाने वाला तब तो कौन सा है लोहा अगला पोलियो किसके कारण से होता है तो बायरस से होता है नेक्स्ट कोशन है दोस्तों हमारा रेफरीजरेसन भाई पर करिया है जिससे किटाणों की ब्रतिदर घड़ जाती है अगला पेस्ट मेकर का क्या कार है दिल की दढ़कन प्रारम करना अगला जर्मेनियम है एक क्या है सेमी कंड़क्टर नेक्स्ट कोशन है दोस्तों हमारा बिच्छू का बिस कहां पर होता है तो डंक में होता है अगला ना चिमक किची पकने भाला खाना पकाने के बुडतनों में कांशल लेप चड़ा होता है तो टैफ्लोन अगला गोबर गती में मुख्यचा क्या होता है तो ये मीथेन होता है next question कि सिरकवप कमों के अंगव होता है, एस्टिक एसिड अगला सागरी खरपतवार किसका मैथ पूर्ण शुरूत है तो आयोडीन का अगला कोश्चन है कि प्लास्टर आप पैरिस जमाने के लिए क्या आपस्सेख है तो जल योजन द्वारा अन हाइट्रेट बनाना अगला एन्योच सूत्र बालयोगी का सामाने नाम क्या है कास्टिक सोड़ा अगला 18 करेट सोने में सुद्ध सोन का अनुपात कितना होता है तो पचित्तर परसेंट अगला कोश्चन है कि हिलियम गैस के गुबारों को में क्या भरा जाता क्योंकि बायों से हलका होता है अगला इस क्या होता है तो कलसीम फासफट अगला कीड़न इस्टोन में मोखेता क्या क्या पाया जाता है तो क्या पाया जाता है तो की नेक्स्ट इस तो सबसे नुन तम जोलंशेल रहiva कौन सा 13 अगला ट्राम्स पर्रा रहीयिट तो यह AC बोल्टता को घटाता और बढ़ाता है अगला कौस्टन है कि जब गरम पानी को अपैच्छ तयाग अधिक अतब्त ग्लास के उपर छलका जाता तो वह तूट जाता है इसका क्या कारण होता है अचानक ही ग्लास संकुचित हो जाता है अगला बिद्दो देर दूरी त तक उच बोल्टा AC में पारंग गता होता है इसका क्या कारण है उड़जा की कम हानी होती है अगला टांजिस्टर के सम बिचरों में किस धरबस्तु का प्रियोग होता है तो सिलिकॉन अगला यदि धातु प्लेट में बर्तुल बिबर है तो जब प्लेट को तापित किया ज अगला धातुतर में बैदुदार का प्रवा किस के कारण होता है तो इलेक्टार्ण के कारण होता है अगला धौनी उड़जा को बैदुर उड़जा में परिवर्टिश करने वाला यह अंतर कॉंसा है माइक्रोपोन तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको में पूंसार आपका 47 डाम ऩालाण से साथ्टिश है वीडियो में अगर आपका तोस्तों दोस्तों आपको प्रिवर्टिश करने की वीडियों, क्वेशधार काथभर आपको यह अंतर तोस्तों दोस्तों हुशना है?